तो दोस्तों, अब तो Bullet Train के मामले में Maharashtra ने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिसे जानकर तो मानो पूरा देश ही हिल गया है। लंबे समय से Maharashtra को कोसा जा रहा था कि आपके यहाँ पे Land Acquisition बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है। हमारे जापानीज ऑफिशियल्स भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ चल रहे थे, बट अभी आई रिपोर्ट के अनुसार Maharashtra में इतना तेज़ी से Land Acquisition किया गया कि इन्होंने तो Gujarat को भी पीछे छोड़ दिया है Land Acquisition के मामले में। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। 99.75% के साथ Maharashtra ने अब सबसे हाईएस्ट Land Acquisition कर लिया है। वहीं Gujarat ये लगभग 98.91% एक्वायर कर पाए हैं। और अब बचा कुचा ये Maharashtra का थोड़ा सा लैंड कुछ विवादों में फंसा हुआ है, जिसके चलते कोर्ट बैटल्स फाइट किए जा रहे हैं विद ओनर्स। बस अब पालघर में 0.32 हेक्टर और थाने में 0.75 हेक्टर हमें एक्वायर करना है, बाकी पूरा काम हो चुका है। वहीं Gujarat में देख ले तो अभी 10.53 हेक्टर एरिया को और एक्वायर करना है एंड then यहाँ पर भी 100% हो जाएगा। ऑलरेडी जापान ने भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करनी भी शुरू कर दी है। जापान ने वैसे असिस्टेंट भी प्रोवाइड की थी हमें to develop TOD based bullet train stations. और इसके अलावा अब रिसेंटली खबर आई थी 1000 इंडियन इंजीनियर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी जापान के ऑफिशियल्स के द्वारा for high tech bullet train. वहीं इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव से बात की जाए तो हाँ, भले ही इसको इकोनॉमिकली वायबल होने में लगभग 4 से पाँच हज़ार टिकट रखना पड़ेगा रेट, बट इसके बाकी के सोशियोलॉजिकल और इकोनॉमिकल इम्पैक्ट देखी जाए वो तो काफ़ी ज़्यादा ड्रास्टिक होंगे। आपको याद होगा कि जापान में जब एटॉमिक बॉम्ब बरसाए गए थे पूरी तबाही मच चुकी थी और उसके ठीक 19 साल बाद ही केवल 2 दशकों के अंदर लॉन्च चुकी थी देश की नहीं लेकिन पूरे दुनिया की fastest ever bullet train Shinkansen. फिर इसके बाद जिस तरह से ट्रेमेंडस ग्रोथ देखने मिला, इसने तो पूरा इतिहास ही बदल दिया। खैर, भारत में जो Bullet Train लॉन्च होगी उसको काफ़ी मॉडिफाई भी किया जा रहा है इंडियन कंडीशंस के हिसाब से, एंड then and only हमारे देश में लॉन्च होगी दुनिया की one of the fastest bullet train. वैसे Maharashtra में जो बड़ा अकॉम्प्लिशमेंट हुआ है Bullet Train के मामले में, इसके बारे में आपकी क्या राय है अपनी डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।